नॉर्मल है जैसा कि मेरा है, मेरे लिए रिकमेंडेबल क्या होगा? तो मेरे लिए रिकमेंडेबल होगा।
Hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सब लोग। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप जिस तरीके से मैं यहाँ पर खड़ा हूँ क्रोमा कट करके, पीछे आप देख रहे हो ना एनिमेशन, इसको हटाऊंगा तो आप शॉक्ड हो जाओगे। मैं एक ऐसे स्टूडियो में खड़ा हूँ जहाँ पर एक बेसिक इक्विपमेंट के साथ में पूरा सेटअप किया हुआ है। ये इंटरेक्टिव फ्लैट पैनल के सेटअप को भी मात देता है। तो क्या करते हैं, चलो क्रोमा से रिमूव करते हैं। देखा आपने, ये एक्चुअल है। अब मैं रोहित आपको बोलता हूँ थोड़ा सा पीछे जाओ और पूरे स्टूडियो को दिखा दो कि हम किस जगह पर कैसे खड़े हैं। देखिए ये जो आप पूरा सेटअप देख रहे हो ना, इससे किस तरीके का वीडियो बनाया जा सकता है मैं आपको बताऊं तो पहले आप ये वीडियो देखो। Hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सब लोग। और आज मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको एक बेसिक चीजें समझाने वाला हूँ। देखिए अभी मैं थोड़े टाइम के लिए आपको इस बल्ब के बारे में बताऊंगा कि बल्ब में क्या-क्या चीज़ें की जरूरत होती है। और एज अ टीचर मैं आपके सामने एक्ट कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे ग्लास केसिंग होती है, या आप सबको पता ही है कि ये जो है वो ग्लास केसिंग है। देखिए बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है ऐसे सेटअप में पैनल से ज़्यादा पढ़ाना, क्योंकि पैनल में आप पीछे होके लिखते हो, यहाँ पे फ्रंट में आके लिखते हो, तो ये बेस्ट पार्ट है। तो आप कुछ भी डिज़ाइन करना चाहो, यहाँ पे कलर चेंज करना चाहो तो आप इजीली अपने पेन के कलर चेंज कर सकते हो, हाईलाइट कर सकते हो। बहुत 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 अच्छा सा आउटपुट आपको यहाँ पर मिलता है और पूरे प्रॉपर वे में आप बेसिक सेटअप के साथ में भी बहुत अच्छा कुछ कर सकते हो। इस वीडियो को देख के आपको समझ में आ गया होगा कि इस सेटअप के साथ में आप किस तरीके से ऐसा वीडियो बहुत इजीली बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करता हूं। यहाँ पे मैं सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों की बात करूंगा, जिसे मैं हमेशा करते आया हूं। अब हम सबसे पहले आते हैं क्रोमा स्क्रीन पे। तो देखो क्रोमा स्क्रीन को मैंने क्या किया हुआ है, मैंने अपने जो पर्दा लगता है ना उसको मैंने वहां पर डाला, नीचे से भी मैंने वैसा ही एक रोलर लगाया कि सल बिल्कुल ना आए। देखिए क्रोमा ठीक से कटता नहीं जब सल आते हैं तो। उसके बाद में मैंने साइड से क्या किया है, तो मैंने इसको कैसे फिक्स किया है, ऐसे पकड़ के खींचने की जरूरत नहीं पड़े, इसलिए मैंने क्या किया, यहाँ पे सेफ्टी पिन को जो वायर से अटैच करने वाला जो आता है ना, इसको लगा के मैंने ऐसे अटैच कर लिया है। तो यहाँ से क्रोमा आप देखोगे मेरे पूरे स्टूडियो में जो क्रोमा है वो बिल्कुल भी सल नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट है। आप एक बार फिर से समझ लो, ऊपर कर्टन वाला पाइप, नीचे कर्टन वाला पाइप और साइड में स्ट्रेच कर लिया। अब दूसरा जो दर्द होता है ना लोगों का, रोना आता है जिसमें, उसमें होता है लाइटिंग में। देखो हमने लाइटिंग में क्या किया, ये टू बाई टू के पैनल है, देखो आप, ये टू बाई टू के पैनल है, सिंपल है पैनल। ये पैनल आपको मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं, आप इसको लीजिएगा, हेवल्स कंपनी के पैनल लीजिएगा। ये जो स्टैंड है, ये स्टैंड हमारे है सिंपल लाइटिंग के स्टैंड है, किसी भी स्टूडियो वाली शॉप पे आपको इजीली मिल जाएंगे। अब रोहित इस साइड आओ, हमने यहाँ पे क्या किया कि यहाँ पर इसको ऐसे अटैच कर लिया है, पूरा यहाँ पे हमने अटैच कर लिया। ऐसा आप बेसिक जुगाड़ आप भी कर सकते हो। देखो उसके बाद क्या किया हमने, जब छोटे से रूम में आप रहते हो तो इको क्रिएट होता है, अभी भी थोड़ा बहुत इको है पर निग्लिजिबल है। तो हमने यहाँ पर ये एकॉस्टिक शीट लगवाई है।
ये एकॉस्टिक शीट बहुत ही सस्ते में आपको मिल जाती है। ये वीडियो जो आप देख रहे हो मेरे साइड में, इस वीडियो को आप देख लीजिएगा, डेफिनेटली इको वाला प्रॉब्लम आपका रिमूव हो जाएगा इन एकॉस्टिक शीट से। इसके बाद में हमने क्या किया, तो आप नीचे आइए, जमीन पे हमने कारपेट लगा के रखा हुआ है। ये भी बेसिक सा कारपेट है, सस्ता सुंदर कारपेट होता है। कारपेट की डिटेल भी आप अगर चाहोगे तो कमेंट करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। ये बात थी हमारे स्टूडियो की। अब जो मेन चीज है मैं आपको दिखाता हूं। रोहित भाई थोड़ा सा पीछे होना आप, ये इस जगह पे आप देख रहे हो ना, ये हमारा लगा है लॉजिटेक ब्रियो। ये एक वेबकैम है। इस स्टूडियो की खासियत क्या है मैं आपको बताऊं, इस स्टूडियो में जो कैमरा यूज हुआ है वो 12 से 20 हजार के बीच का वेबकैम यूज हुआ है। इसका आउटपुट आपने देखा कितना शानदार आया। अब देखिए हमने एक और चीज लगाई लाइट वाले स्टैंड पर ही, हमने लाइट वाले स्टैंड पर भी हमारी एक एलईडी को फिक्स कर दिया। वो क्यों किया, क्योंकि जब हम, जब एज अ टीचर मैं पढ़ाता हूं तो मुझे वो स्क्रीन यहां पर शो होनी चाहिए कि मैं कैसा दिख रहा हूं। इसके बाद में मुझे एक बेसिक सिस्टम की ज़रूरत थी यहाँ पर, तो मैंने एक बेसिक कॉन्फ़िगरेशन के सिस्टम को लगाया है। सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन क्या होना चाहिए, इसके लिए आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि सिस्टम का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। अब देखिए पूरी चीज़ें तो आपने देख ली, कैमरा हो गया, माइक हमारा आहूजा का माइक यूज़ करिएगा। मैं भी अभी आहूजा का माइक लगा के रखा है, बोया के माइक को मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। क्यों रिकमेंड नहीं करता हूँ, तो आप इस वीडियो को देखिएगा, यहाँ पे आपको पता चलेगा आहूजा को कौन सा माइक आपको लेना है। इसके अलावा बचता क्या है, देखिए पूरा स्टूडियो का टूर तो मैं आपको करा चुका, सिस्टम आपको बता चुका। इसके बाद में हमारा है ये टैबलेट, ये मेरा टच स्क्रीन टैबलेट है। ये है एक डिजिटल पेन टैबलेट। अगर इस पेन टैबलेट के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो मेरे इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में मैंने बहुत क्लियरली बताया है वैकॉम वन के बारे में। इसको आप बाय कर सकते हो। इसका रिप्लेसमेंट आप चाहे तो एक सिंपल तीन चार हजार रुपए के टैबलेट से भी कर सकते हैं, राइट। अब मैं रोहित आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप इस साइड आइए, मैं उनको एजुकेटर्स को व्यू दिखा सकता हूँ कि वो कैसा दिखेगा, तो आपको स्क्रीन को ही दिखाना है। अब देखो यहाँ पर मैंने कितनी, यहाँ पर मैंने तीन स्क्रीन का यूज़ किया हुआ है। एक तो मेरे ग्राफिक टैबलेट पे आप देख पाओगे कि ये देखो पूरा दिख रहा है ऐसे करके, है ना। ये ओबीएस का व्यू है अभी, है ना, ये ओबीएस का व्यू है। और यहाँ पर मैंने ओबीएस में आपको व्यू दिख रहा है, यहीं पर मैंने ओबीएस में क्या कर रखा है, तो मैंने ओबीएस का प्रीव्यू विंडो निकालकर यहाँ पर रखा हुआ है। तो मैं पढ़ाते समय मुझे कैसा दिख रहा हूँ मुझे यहाँ पे पता चल जाता है। देखिए तो मैं अब क्या करता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर मैं अपना पावर पॉइंट ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं अपना पावर पॉइंट ओपन कर लेता हूँ और इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। अब आप देखिए मैं जो पढ़ा रहा हूँ, मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसका व्यू ऐसा दिख रहा है, और यहाँ से मैं मेरी इस स्क्रीन पे सिर्फ मुझे पावर पॉइंट दिखेगा और मैं यहाँ से कुछ भी लिख सकता हूँ। यहाँ पे जैसे देखिए अब मैं कुछ भी लिखना पा रहा हूँ, ऐसा कुछ भी लिखना चाह रहा हूँ, यहाँ पे मैं अगर जो भी लिखूंगा और जो भी एक्सप्लेन करना अबाउट लाइट एक्सप्लेन कर रहा हूँ या इस बारे में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो देखिए मैं पढ़ा कैसे रहा हूँ। अब मेरा एक पढ़ाने वाला व्यू देखो आप। Hello students, how are you all. आज हम इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और यहाँ पर हम लाइट के बारे में बताने वाले हैं। तो यहाँ पे दो टाइप की लाइट है इन सच सिचुएशन, इस तरीके से प्रॉपर। तो मेरा जो आउटपुट आ रहा है ना वो आपको यहाँ से दिखेगा। क्या आपको टीचर को ये पता होता है ना कि हम पढ़ा क्या रहे हैं, कैसे दिख रहे, तो यहाँ से दिखेगा। रिकॉर्डिंग पूरी प्रॉपर चल रही है, यही सेटअप है। अब इसमें क्वेश्चन आता है कि आपको ओबीएस की सेटिंग कैसे करनी है और आपको सारे इक्विपमेंट की कनेक्टिविटी कैसे बनानी है। तो इसके लिए आपको मेरे इस वीडियो को देखना होगा। इस वीडियो को देखने के बाद में आप इजीली सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अगर ये सारा सब कुछ शेयर करने के बाद भी आप Studio Setup नहीं कर पा रहे हो तो हमारी नॉमिनल फीस के साथ में आप हमारी कंसल्टेंसी ले सकते हो। इस कंसल्टेंसी से मैं आपको ये मेक श्योर करूंगा कि आपने अगर ये कंसल्टेंसी ली है तो जितना खर्चा आप एक्स्ट्रा कर देते हो उन सारे एक्स्ट्रा खर्चे को मैं कम करवा दूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। इसके अलावा मैं आपसे एक रिक्वेस्ट और करता हूं, अगर मैं आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। ऐसे लोग जो वीडियो बनाने का कोशिश करते हैं, ऐसे लोग जो वीडियो बनाना चाहते हैं, स्टूडियो बनाना चाहते हैं, उन तक मेरी बात पहुंचाने के लिए मेरी मदद करें। Thank you so much for watching.